हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का Pinki Suvichar में बहुत बहुत स्वागत है। ए, क्या आपको भी कोई परेशानी है और किसी समस्या का समाधान नहीं मिल रहे, आप बहुत परेशान हैं और उस समस्या का समाधान निकालने के लिए आप इधर उधर जा रहे हैं और फिर वहाँ पर भी आपको कोई समाधान नहीं मिल रहा है, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि उन सभी समस्याओं का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो चलिए हम वीडियो कहानी को स्टार्ट करते हैं। एक छोटे से गांव में एक बूढ़ा आदमी रहता था। वह बहुत ही समझदार और ज्ञानी था। एक दिन एक युवक उस बूढ़े आदमी से मिलने आया और उसने पूछा, मैं अपने मन की गहराई को कैसे समझ सकता हूँ? बूढ़े आदमी ने मुस्कुराते हुए कहा, यह एक अच्छा प्रश्न है। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ जो तुम्हें अपने मन की गहराई को समझने में मदद करेगी। एक समय की बात है, एक नदी थी जो बहुत ही शांत और गहरी थी। उस नदी में एक मछली रहती थी जो बहुत ही तेज़ी से तैरती थी। एक दिन उस मछली ने सोचा कि वह नदी की गहराई को जानना चाहती चाहती है। उसने नदी के तल तक जाने की कोशिश की, लेकिन वह इतनी गहरी थी कि मछली उस तक नहीं पहुंच सकी। फिर उसने सोचा कि वह नदी के किनारे किनारे तक जाएगी और वहाँ से नदी की गहराई को देखेगी। लेकिन जब वह किनारे पर पहुंची तो उसने देखा कि नदी की गहराई इतनी अधिक थी कि वह उसे देख ही नहीं सकी। मछली ने सोचा वह नदी के बीच में जाएगी और वहाँ से ये नदी की गहराई को देखेगी, लेकिन जब वह बीच में पहुंची तो उसने देखा कि नदी की गहराई इतनी अधिक थी कि वह उसे देख नहीं सकी। तब मछली ने सोचा कि वह नदी नदी के तल से लेकर किनारे तक जाएगी और वहाँ से नदी की गहराई देखेगी। लेकिन जब वहाँ वह वहाँ पहुँची तो उसने देखा कि गहराई इतनी अधिक थी कि वह देख ही नहीं सकी। अंत में मछली ने सोचा कि वह नदी में ही रहेगी और नदी की गहराई को समझने की कोशिश करेगी। और जब उसने ऐसा किया तो उसने देखा कि नदी की गहराई उसके भीतर ही थी। बूढ़े आदमी ने कहा, इसी तरह तुम्हें तुम्हारे मन की गहराई भी तुम्हारे भीतर ही है। तुम्हें अपने मन को समझने के लिए बाहर नहीं जाना है, बल्कि अपने मन अपने भीतर ही जाना है। युवक ने कहा, धन्यवाद, मैं समझ गया। कुछ महत्वपूर्ण बातें जो इस कहानी से सीख सकते हैं। आत्मज्ञान, हमें अपने मन की गहराई को समझने के लिए अपने भीतरी जाना है। आत्मविश्वास, हमें अपने आप पर विश्वास करना है और अपने मन की गहराई को समझने की कोशिश करना है। धैर्य, हमें अपने मन की गहराई को समझने के लिए धैर्य रखना है। आत्मचिंतन, हमें अपने मन की गहराई को समझने के लिए आत्मचिंतन करना है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपने मन की गहराई को समझने के लिए बाहर नहीं जाना चाहिए, बल्कि हमें अपने अंदर ही जानना चाहिए। अपने मन की गहराई को अपने अंदर ही खोजना चाहिए। और तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और मिलते हैं
वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।